श्रीमद् भगवद गीता अध्याय 2 श्लोक 62। ध्यातो विषयान पुंस संगस्ते शुभजायते संगत संजायते कामा कामात् क्रोधोभिजायते। श्लोक का भावार्थ, इंद्रियों के विषयों पर चिंतन करते समय व्यक्ति उनके प्रति आसक्ति विकसित करता है। आसक्ति से इच्छा उत्पन्न होती है और इच्छा से क्रोध उत्पन्न होता है। यदि हम अपनी कामनाओं की तुष्टि करते हैं तब वे लोभ की ओर ले जाती है, इसलिए कामनाओं को तुष्ट करने से इनका उन्मूलन नहीं होता। सान, अगर किसी को शराब का शौक है तो शराब पीने के आनंद के विचार बार-बार मन में आते रहते हैं, जिससे शराब पीने की लालसा पैदा होती है। इस प्रकार आसक्ति इच्छा की ओर ले जाती है। यदि एक व्यक्ति को दुनिया की सारी संपत्ति, विलासिता और कामुक वस्तुएं मिल जाएं, तो भी उस व्यक्ति की इच्छा पूरी नहीं होगी। डॉट इसलिए साधक को चाहिए कि वह उन संपूर्ण इंद्रियों को वश में करके समाहित चित्त हुआ मेरे परायण हो। वर्ड बाय वर्ड मीनिंग। ध्यायतः मतलब चिंतन करते हुए, विषयान मतलब इंद्रिय विषयों, पुंसः मतलब किसी व्यक्ति का, संगः मतलब आसक्ति, तेषु मतलब उनको, इंद्रिय विषयों को, उपजायते मतलब उत्पन्न होता है, संगत मतलब आसक्ति से, संजायते मतलब विकसित होता है, कामः मतलब इच्छा, कामात मतलब इच्छा से, क्रोधः मतलब क्रोध, अभिजायते मतलब उत्पन्न होता है।